तो दोस्तों, कई बार आपने देखा होगा कि गलती से हमारा हाथ free dish setup-box के body में टच हो जाता है या हम इसका जो केबल पिन है उसे यहाँ पर लगाते हैं तो हमें ज़ोर से शॉर्ट लग जाता है। तो दोस्तों, क्या आपको पता है कि आपका free dish setup-box में current क्यों आते हैं, इसके क्या कारण होते हैं? तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोग को free dish setup-box में current आने के तीन कारण बताने वाला हूँ और प्रत्येक कारणों के साथ साथ आपको यह एक्सप्लेन करते जाऊँगा कि आप उस प्रॉब्लम को कैसे पता कर सकते हैं और कैसे ठीक कर सकते हैं, इसके बारे में आपको बताने वाला हूं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amar और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel mechanical search. तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें झट से। इसी तरह का वीडियो और भी देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और लगे रहे डट के, क्योंकि हमारा एक्सप्लेन करने का अंदाज होता है जरा हट के। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं फटाक से। तो दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं यह जो free dish setup-box है इसकी body में करंट आ रहा है। और दोस्तों, जहाँ पर पेंट लगा हुआ रहता है वहाँ पर करंट तो नहीं आता, बट जहाँ पर पेंट निकल गया होता है, पुराना होता है, जंग लग जाता है, वहाँ पर हमारा हाथ टच हो जाता है तो हमें करंट का एहसास वहाँ पर हो जाता है। दोस्तों, मैं आप लोगों को इस वीडियो में तीन कारण बताऊँगा और प्रत्येक कारण को आपको एक्सप्लेन करते जाऊँगा। तो यहाँ पर मैंने सप्लाई दे दिया है, अब आपको यहाँ पर टेस्ट करके दिखाता हूँ कि इसमें करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, मैं इसका जो मदरबोर्ड का पीछे में जो इसका केबल वायर कनेक्शन है वहाँ पर आपको टच कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जो टेस्टर है दोस्तों वह ग्लो कर रहा है, यानी कि इसका करंट है वह इसके body में चला जा रहा है, जिस कारण से छूने से इसमें शॉक लग रहा है। दोस्तों, इसका पहला कारण मैं आपको बताने जा रहा हूं कि पहला आपको दोस्तों पहले स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है। अगर आपका setup-box में current आ रहा है तो दोस्तों आपको इसका पहला कारण मैं आपको बता दूं कि इसका पहला कारण दोस्तों इसका सप्लाई वायर। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं इसमें सप्लाई वायर तो मैंने नया लगाया हुआ है, बट दोस्तों जब हम न्यू न्यू लाते हैं तो उस समय जो वायर लगा होता है वह लोकल वायर लगा हुआ रहता है और साथ ही साथ उसमें रबड़ भी लगा होता है, तो उस समय प्रॉब्लम नहीं आता। बट दोस्तों पुराना हो जाता है तो उसका जो रबड़ होता है वह सड़ कर निकल जाता है और यहाँ से वायर होता है वह कट जाता है। तो दोस्तों यहाँ से वायर अगर कट जाता है तो इसका जो करंट तार होता है वह इसके body के साथ टच होने लगता है, जिस कारण से इसका करंट body में चला जाता है। तो आप क्या कीजिएगा, ये सप्लाई वायर है उसको पहले चेक कीजिएगा कि कहीं ये जो वायर है वह कटा हुआ तो नहीं है। अगर कटा रहेगा तो आप इस वायर को चेंज कर देंगे तो इसका जो current problem है वह सॉल्व हो जाएगा। दोस्तों ये था पहला कारण, इस स्टेप को पहले आपको करना है। इसके बाद आपको दूसरा कारण बताने जा रहा हूँ जिस कारण से आपका setup-box में current आ सकता है। दोस्तों इसका दूसरा कारण है इसका पावर सप्लाई। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों जब न्यू होता है तो यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं आता, बट दोस्तों पुराना हो जाता है, हम इसकी रिपेयर कराते हैं या इसका पावर सप्लाई ख़राब होता है तो हम कई बार इसमें रिपेयर करा चुके होते हैं। तो इसमें जो चारों कोनों में जो लॉक लगा होता है प्लास्टिक का, आप देख सकते हैं, तो वह कभी-कभी सड़ कर टूट जाता है, जिस कारण से जो पावर सप्लाई होता है वह नीचे झुक जाता है और पावर सप्लाई का जो टर्मिनल होता है, जो पॉइंट होता है ट्रैक, वह body के साथ टच होने लगता है, जिस कारण से पावर सप्लाई का जो करंट होता है वह इस setup-box का body में चला जाता है। दोस्तों आपको इस तरह से चेक कर लेना है कहीं आपका पावर सप्लाई नीचे body के साथ टच तो नहीं हो रहा है। अगर टच हो रहा है तो आप उसे ठीक करके इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं।
तो दोस्तों ये दूसरा कारण। अब हमें हम आपको तीसरा और मेन कारण बताने जा रहे हैं जिस कारण से setup box में करंट आने की प्रॉब्लम ज़्यादा आता है। तो दोस्तों इसका तीसरा कारण है, तो उसको लिए आपको इस पावर सप्लाई को निकाल कर आपको दिखाना पड़ेगा ताकि मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन यहाँ पर कर सकूँ। तो मैंने यहाँ पर पावर सप्लाई को बाहर निकाल लिया है दोस्तों। दोस्तों इसमें करंट आने का जो मेन कारण है, जो तीसरा कारण है, उसे यहाँ पर बता देता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं पावर सप्लाई में एक पी एफ कैपेसिटर यहाँ पर लगा हुआ रहता है। तो दोस्तों ये जो पीएफ कैपेसिटर होता है वह ये जो एसी सेक्शन होता है और डीसी सेक्शन होता है उन दोनों को बीच में लगा हुआ रहता है और यह ग्राउंड में लगा हुआ रहता है। तो दोस्तों ये जो कैपेसिटर होता है वह ख़राब हो जाता है, तो उस कंडीशन में इसका जो करंट है वह मदरबोर्ड से होते हुए उस ग्राउंड के होते हुए उसका जो केबल कनेक्टर होता है वहाँ से बॉडी में चला जाता है, जिस कारण से आपको शॉक का प्रॉब्लम आता है। तो दोस्तों ये जो कैपेसिटर होता है वह ख़राब कैसे होता है मैं आपको बता दूं कि दोस्तों ये जो कैपेसिटर होता है वह हमेशा ख़राब नहीं होता, वह जो बरसात के मौसम में अधिक देखने को मिलता है। जब दोस्तों बिजली ज़ोर से गरजता है तो उस कंडीशन में जो कैपेसिटर होता है वह ख़राब हो जाता है। तो दोस्तों ये जो कैपेसिटर है मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि आप देख सकते हैं ये पावर सप्लाई में दो सेक्शन होते हैं। ये लेफ्ट में आप देख सकते हैं यह एसी सेक्शन है और राइट में आप जो दो सेक्शन देख रहे हैं वह डीसी सेक्शन होता है। और इन दोनों सेक्शन के जो बीच में दोस्तों ये जो पीएफ कैपेसिटर है वह लगा हुआ रहता है, यानी कि दोस्तों उसका एक लेग एसी सेक्शन में लगा हुआ रहता है और दूसरा लेग डीसी सेक्शन में लगा होता है। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं ये जो दोनों लेग आप देख रहे हैं वह एसी और डीसी की दोनों के बीच में ये जो पीएफ कैपेसिटर है वह लगा हुआ रहता है। तो दोस्तों अब मान लो कि यह खराब हो चुका है या फिर इस बॉडी में करंट आ रहा है अपने setup box के, तो आपको इसे ठीक करने के लिए क्या करना होगा, आपको दोस्तों ये जो पीएफ कैपेसिटर है उसे आपको चेंज कर देना है। दोस्तों चेंज करने के लिए आप अगर आपके पास कोई दूसरा पावर सप्लाई है तो आप उसमें से निकाल कर ये जो पीएफ कैपेसिटर है उसे लगा सकते हैं। बट दोस्तों अगर आपके पास ये पीएफ कैपेसिटर नहीं है तो आपको क्या करना है, आपको इस कैपेसिटर को डायरेक्ट उखाड़ फेंकना है, यानी कि इस कैपेसिटर को यहाँ से कट कर देना है। तो दोस्तों इसका जो दो लेग होता है उसमें का आप किसी भी एक लेग को कट कर सकते हैं या इस कैपेसिटर को ही पूरा बाहर निकाल सकते हैं। तो इससे कि आपका free dish setup-box में जो करंट आ रहा जो प्रॉब्लम है वह सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों हम इस पीएफ कैपेसिटर को यहाँ से उखाड़ फेंकते हैं। दोस्तों हम यहाँ पर देख सकते हैं इसका जो एक लेग है उसे कट कर दिए। अब आप चाहें तो इसको पूरी तरह से बाहर निकाल सकते हैं या इसी तरह से रहने दे सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से हम यहाँ पर इस पीएफ कैपेसिटर को कट कर दिए। अब इसको दोबारा से लगाएंगे यहाँ पर और आपको दोबारा यहाँ पर चेक करके दिखाएंगे कि इसमें जो आ रहा करंट ठीक हुआ कि नहीं। तो हमने यहाँ पर कनेक्शन फिर से कर दिए। अब यहाँ पर सप्लाई भी दे दिए दोस्तों, आप देख सकते हैं। अब आपको यहाँ पर जहाँ पर हम टेस्ट कर रहे थे टेस्टर ग्लो कर रहा था पहले, अब यहाँ पर टेस्ट करके देखते हैं कि यहाँ पर हमारा टेस्टर ग्लो कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हैं हमारा टेस्टर बिल्कुल भी ग्लो नहीं कर रहा है, यानी कि इसमें करंट नहीं आ रहा है। तो दोस्तों इस तरह से आप अगर आपका free dish setup-box में करंट आ रहा है तो आप दोनों स्टेप को जो मैंने आपको बताया उसको पहले फॉलो कीजिएगा और जो स्टेप वो स्टेप अगर सही रहे तो आप ये जो पीएफ कैपेसिटर लगा है उसे आप कट कर दीजिएगा, तो इसमें जो आ रहा करंट ठीक हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई Repairing video के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।